सीआरएस घोटाले में एक्शन, सपा की बड़ी टेंशन। Abu Azmi बेनकाब, शेल कंपनियों का राज। करोड़ों रुपए जब्त, सबूतों से अफसर हैरान।
नमस्कार, हल्ला बोल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पूजा। देश भर में भ्रष्टाचारियों पर तेजी से नकेल कसी जा रही है। जांच एजेंसियां ताबड़तोड़ तरीके से छापेमारी कर घोटालेबाजों को सलाखों के पीछे डाल रही है। इसी कड़ी में अब दिल्ली और मुंबई आयकर विभाग ने सपा नेता Abu Azmi के करीबी कारोबारियों के ठिकानों पर छापेमारी की है। इस दौरान सैकड़ों करोड़ के CSR scam का खुलासा हुआ है। तो आज हल्ला देश के उन भ्रष्टाचारियों पर बोलेंगे जिन्होंने तगड़े लेवल पर सरकार के साथ-साथ आम लोगों को भी धोखा दिया और अपनी तिजोरियों को भरा। इसी कड़ी में अब आयकर विभाग ने Varanasi, Lucknow, Kanpur और कोलकाता में छापेमारी की और 4 करोड़ 2 लाख रुपए जब्त किए। 1 करोड़ रुपए Varanasi के एक प्रॉपर्टी कंसल्टेंट के यहां से बरामद हुआ है। रेड के दौरान इस बात का भी खुलासा हुआ है कि शेल कंपनियों के जरिए इस घोटाले को अंजाम दिया जाता रहा था। वैसे भी शेल कंपनियों पर नकेल कसने के लिए पीएम मोदी ने सख्त निर्देश दिए हैं। इसी कड़ी में 40,000 कंपनियों को चिन्हित किया गया है जो एक तरीके से अवैध कंपनियां हैं और घोटाले के कारोबार को बिना टैक्स भरे अंजाम दे रही है। इन 40,000 कंपनियों पर न सिर्फ ताला लटकाने बल्कि घोटाले की एक-एक रकम वसूलने की भी कार्रवाई के लिए कदम आगे बढ़ाए जा रहे हैं। इसी एक्शन के चलते सपा नेता Abu Azmi और उनके करीबी कारोबारी Ganesh Gupta और उनकी पत्नी के करीब 30 ठिकानों पर Income Tax Department ने छापेमारी की है। Varanasi, Mumbai, Kanpur, Delhi, कोलकाता और Lucknow में छापेमारी के पीछे कर न देने और कारोबारी लेन देन छिपाने का आरोप है। दरअसल बीते हफ्ते नोएडा से आयकर विभाग के अधिकारियों ने 8 लोगों को गिरफ्तार किया था। उनके पास से 1 करोड़ 7 लाख रुपए भी बरामद हुए थे। पूछताछ के दौरान इन लोगों ने ही मल्टी करोड़ CSR scam का खुलासा किया। इन लोगों ने बताया कि स्कैम में कॉरपोरेट हाउस, मिडिलमैन, राजनेता और गैर सरकारी संगठनों के लोग शामिल हैं। इस मामले में शामिल लोगों ने सीएसआर डोनेशन दिखाया और बाद में उसका अधिकांश हिस्सा अपने अकाउंट में ट्रांसफर करा लिया। फिलहाल दिल्ली और मुंबई आईटी विभाग की टीम ने Lucknow के गोमती नगर के कारोबारी के यहां छापेमारी की। Kanpur में पान मसाला कंपनी के स्वरूप नगर और शहर के अन्य ठिकानों सहित एक कंस्ट्रक्शन कंपनी ठिकानों पर भी छापेमारी की है। Varanasi में पान मसाला कंपनी प्रेमचंद्र नगर के ठिकानों पर भी आईटी विभाग के अधिकारियों ने छापेमारी की है।
जहां से इस घोटाले के तगड़े तगड़े सबूत हाथ लगे हैं। बता दें कि कुछ महीने पहले सीजीएसटी की टीम ने Varanasi में छापेमारी की थी। इस मामले में चिन्हित दोनों कारोबारी सपा नेताओं के करीबियों में शुमार है। बताया जा रहा है कि सपा नेता Abu Azmi काले धन का इन्हीं कारोबारियों के जरिए निवेश करते हैं। सूत्रों का दावा है कि IT विभाग ने ये छापेमारी बेमानी संपत्ति के मामले में की है। Ganesh Gupta Samajwadi Party के सेक्रेटरी हुआ करते थे जब Abu Azmi Maharashtra में Samajwadi Party के अध्यक्ष थे। आयकर विभाग ने विनायक निर्मल लिमिटेड पर भी छापेमारी की है। ये Varanasi में एक कंपनी है जहां पर कथित तौर से आभा गुप्ता ने बड़ी मात्रा में बेमानी संपत्ति बनाई है। अबू आसिम ने Varanasi में करीबी अनीस के जरिए अपना काला धन रियल एस्टेट में निवेश किया है। अबू आसिम के एक अन्य सहयोगी रहे Ganesh Gupta, जिनकी कोरोना के दौरान मौत हो गई थी, उनके परिवार के सदस्यों के जरिए Delhi में निवेश किया गया। इसके अलावा 60 सेल कंपनियों के बारे में भी जानकारी मिली है, जिसमें से कई कोलकाता में है। अब सवाल यही उठ रहा है कि आखिर सपा नेता Abu Asim Azmi कौन है और इतने सारे लोगों के साथ मिलकर कैसे वो घोटाले के धंधे को अंजाम दे रहा है। दरअसल अबू आसिम Mumbai की मानखुर्द शिवाजी नगर सीट से Samajwadi Party के विधायक है। उन्होंने 3 बार विधायक का चुनाव जीता है। उनकी गिनती Maharashtra के अमीर उम्मीदवारों में होती है। वो Samajwadi Party के Maharashtra इकाई के अध्यक्ष भी है। Abu Azmi यूपी के दिवंगत पूर्व सीएम मुलायम सिंह यादव के काफी करीबी भी रहे हैं। मुलायम सिंह यादव ने ही उन्हें Maharashtra में Samajwadi Party को मजबूत करने की जिम्मेदारी सौंपी थी। फिल्म अभिनेत्री आयशा टाकिया Abu Azmi की बहू है। अबू आसिम आजमी के बेटे फरहान आजमी ने आयशा टाकिया से शादी की है। तो Abu Azmi कैसे अमीर बने और कैसे उन्होंने अपने धंधे को देश भर में फैलाया, इसके सबूत आयकर विभाग को मिल चुके हैं, जिसमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि वो घोटालेबाजी कर लोगों को चूना लगाकर अपनी जेब भरने का काम कर रहा है। लेकिन अब आयकर विभाग का हंटर उन पर चल गया है। एक तो एक तरफ शेल कंपनियों पर नकेल कसी जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ यूपी खाद्यान्न घोटाले पर CBI ने तगड़ा एक्शन ले लिया। यूपी के गोंडा में बहुचर्चित खाद्यान्न घोटाला एक बार फिर से चर्चा में आ गया। जिले में साल 2004 से 2006 में हुए 425 करोड़ के खाद्यान्न घोटाले की जांच CBI ने फिर से शुरू कर दी है। ये उस वक्त का घोटाला है जब राज्य में सपा की सरकार थी, तो ऐसे में अखिलेश यादव तक भी जांच की आंच पहुंच सकती है। खाद्यान्न घोटाले का खुलासा होने पर साल 2005 में प्रदेश शासन के विशेष सचिव ने जांच की थी और 425 करोड़ के घोटाले की रिपोर्ट दी। इसके बाद ईओडब्ल्यू ने जांच की, लेकिन 2007 में जांच CBI के हवाले हो गई। मामले में 63 मुकदमे सत्रह थानों में दर्ज हुए थे। इस मामले में 300 से ज्यादा लोग अभी तक आरोपी बनाए जा चुके हैं। CBI के डीएसपी सुनील दत्त की अगुवाई में जिला आपूर्ति कार्यालय में पहुंची CBI की चार सदस्यीय टीम ने तत्कालीन कोटेदार और राशन कार्ड धारकों के बयान दर्ज किए। इलाहाबाद बैंक में भी खातों की पड़ताल की गई। न्यायालय के आदेश पर CBI करीब 10 साल से जांच कर रही है और बताया जा रहा है कि माफिया ने गरीबों का खाद्यान्न बांग्लादेश भेज दिया था और करोड़ों की घपलेबाजी से अपनी जेब भरी थी। जांच में पता चला कि जो ढुलाई का काम है वो ट्रकों से किया गया था। जो जांच में स्कूटर बाइक के नंबर निकले, जांच का दायरा बढ़ा तो कई लोग जेल भी गए। हालांकि ज्यादातर लोगों को जमानत मिल चुकी है। CBI टीम ने इटियाथोक ब्लॉक के कई कोटेदार और राशन कार्ड धारकों से बयान भी दर्ज किए हैं। इसके साथ ही टीम ने कितना खाद्यान्न मिलाया था, कैसे मिलता था, पूरा मिला कि नहीं, कैसे तीखे सवाल जवाब कार्ड धारकों और बाकी लोगों से पूछे गए। टीम ने घोटाले के दौरान कोटेदार के खाते इलाहाबाद बैंक के जिन शाखाओं में थे वहां पहुंचकर प्रबंधक और कर्मचारियों से जानकारी ली। टीम अभी जिले में रुककर कोटेदार के बयान दर्ज करेगी। CBI टीम अन्य ब्लॉकों में हुए अनाज घोटाले की भी जांच कर रही है। ऐसे में अब इस घोटाले पर CBI की टेढ़ी नजर हो गई है। एक एक कर घोटालेबाज इस केस में सलाखों के पीछे जाने वाले हैं और जल्द ही बड़े-बड़े नेताओं पर गाज गिरने वाली है, क्योंकि खाद्यान्न घोटाला छोटा-मोटा घोटाला नहीं बल्कि 425 करोड़ का घोटाला है, जो अपने आप में कई सवाल खड़े कर रहा है कि आखिर किसके शय पर इतना आसानी से इस घोटाले को अंजाम दिया गया। कहा जा रहा है कि जल्द इस केस में बड़े नाम का खुलासा भी हो सकता है। आज के हल्ला बोल में फिलहाल इतना ही। कल एक बार फिर एक नए मुद्दे के साथ हाजिर होंगे। तब तक देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।